राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन द्वारा आयोजित कराई गई अंडर 16 प्रतियोगिता में धौलपुर की टीम विजेता रही। फाइनल मैच में भरतपुर को हराकर खिताब अपने नाम करने वाली धौलपुर की टीम बस स्टैंड पर पहुंची, जहां से टीम के खिलाड़ियों का रोड शो निकाला गया। रोड शो के दौरान शहर के लोगों ने खिलाड़ियों का गर्मजोशी से स्वागत किया। धौलपुर की टीम द्वारा खिताब जीतने के बाद जिला कलेक्टर श्रीनिधि बीटी ने जिले के क्रिकेट संघ के सचिव सोमेंद्र तिवारी को फोन कर टीम की जीत की बधाई दी। बस स्टैंड से शुरू हुआ खिलाड़ियों का रोड शो संतर रोड, लाल बाजार, जगन तिराहा, हरदेव नगर होते हुए गौरव पथ पर समाप्त हुआ। टीम के रोड शो के दौरान जिला क्रिकेट संघ के पदाधिकारियों के साथ शहर के लोगों ने जगह जगह खिलाड़ियों का स्वागत और सम्मान किया। खिलाड़ियों के साथ टीम के कोच दुष्यंत त्यागी और शहर को सुरजीत सिंह का भी स्वागत किया गया। रोड शो के दौरान जिला क्रिकेट संघ के सचिव सोमेंद्र तिवारी की मेहनत को लेकर भी लोगों ने सराहना की। टीम के धौलपुर पहुंचने से पहले जयपुर में पूर्व परिवहन अधिकारी विजय मीणा ने खिलाड़ियों का सम्मान समारोह आयोजित किया था, जहां पूर्व परिवहन अधिकारी ने खिलाड़ियों के साथ दोनों कोच की भी हौसला अफजाई की। धौलपुर में निकाले गए रोड शो के दौरान जिला क्रिकेट संघ के पदाधिकारी के साथ पूर्व खिलाड़ी राहुल राणा, विनोद तिवारी, रवि मोहन त्रिवेदी सहित बड़ी संख्या में क्रिकेट के खिलाड़ी और प्रशंसक मौजूद रहे। राजाखेड़ा विधायक रोहित बोहरा ने क्षेत्र के बाढ़ प्रभावित ग्राम पंचायतों कोटपुरा, नादौली, नागर और गन्हेदी के विभिन्न ग्रामों का दौरा कर स्थिति का जायजा लिया। इन गांवों में पार्वती नदी के जल स्तर बढ़ने और अत्यधिक वर्षा के कारण फसलों को भारी नुकसान पहुंचा है। साथ ही कई लोगों के मकान भी क्षतिग्रस्त हुए हैं। आज अधिकारियों से चर्चा कर फसलों की गिरदावरी कराने और प्रभावित परिवारों को शीघ्र आर्थिक सहायता उपलब्ध कराने के निर्देश दिए। राजाखेड़ा उपखंड के गांव सोनपाल का पुरा में बीती रात अज्ञात बदमाशों द्वारा एक युवती को गोली मारने का मामला सामने आया है। घटना को लेकर पीड़िता के पिता ने राजाखेड़ा थाने में तहरीर दी है। पुलिस मामले को लेकर जांच कर रही है। पीड़िता के पिता कमल सिंह पुत्र हरि सिंह निवासी सोनपाल का पुरा ने पुलिस को दी तहरीर में बताया कि आज रात करीब साढ़े ग्यारह बजे हमारा परिवार ताऊ के घर पर था, क्योंकि ताऊ के लड़के की मृत्यु हो गई थी। समय करीब साढ़े ग्यारह बजे बाजरे के खेत में रोशनी नजर आई। उसको देखने पर मेरी पत्नी तथा बेटी अपने घर आए। मैंने बेटी से बोला कि कूलर बंद कर दो, शोरगुल कर रहा है। मेरी बेटी ने कूलर बंद किया और वापस मुड़ने पर छत के ऊपर तीन आदमी दिखाई दिए, तो मेरी बेटी ने बोला कि पापा छत पर चोर है। उसके बोलते ही उन्होंने बेटी के ऊपर फायर कर दिया। फायर मेरी बेटी के दाहिने कूल्हे में लगा। इस शोरगुल में डकैत मौके से फरार हो गए। गांव वालों ने ढूंढने की कोशिश की, लेकिन कहीं पता नहीं लगा। पीड़िता के पिता ने बताया कि घटना के बाद वह अपनी बेटी को राजाखेड़ा अस्पताल लाए, लेकिन गंभीर होने के कारण राजाखेड़ा से रेफर कर दिया गया, जिसके बाद उसका इलाज आगरा के एक निजी अस्पताल में चल रहा है। राजाखेड़ा थाना प्रभारी ने बताया, मामले को लेकर पीड़िता के परिजनों ने पुलिस में तहरीर दी है। मुकदमा दर्ज कर जांच की जा रही है। एफएसएल टीम को बुलाकर घटना के संबंध में साक्ष्य जुटाए जा रहे हैं। राजाखेड़ा से बुद्धि सिंह उदेनिया की रिपोर्ट। ब्लॉक अध्यक्ष सुनील कुशवाहा के इस्तीफे को लेकर युवा वर्ग ने जताई नाराजगी। सैपऊ तहसील से वर्तमान ब्लॉक अध्यक्ष सुनील कुशवाहा ने अध्यक्ष पद से अपनी स्वेच्छा से महादेव मंदिर पर इस्तीफा देने की बात कही थी, लेकिन कुशवाहा समाज के कुछ युवा वर्ग ने अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने को लेकर आज महादेव मंदिर पर नाराजगी जताई और कहा कि सुनील कुशवाहा के अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने से युवा वर्ग सहमत नहीं है, इसलिए उन्होंने आज महादेव मंदिर पर मीटिंग रखकर इसका विरोध प्रदर्शन किया और खूब नारेबाजी की। उन्होंने कहा कि हम अपना अध्यक्ष सुनील कुशवाहा को ही रखेंगे, क्योंकि वो अध्यक्ष पद पर रहकर समाज के लिए अच्छा और बेहतरीन काम कर रहे हैं। वो समाज के लिए हर गरीब के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े रहते हैं, गरीबों की मसीहा हैं और वह एक अच्छे समाज सेवी व्यक्ति है, इसलिए सैपऊ से तहसील से ब्लॉक अध्यक्ष सुनील कुशवाहा को रखा जाए। उधर सुनील कुशवाहा ने बताया कि मैंने समाज को तीन साल दिए हैं। कुशवाहा समाज को ये अधिकार है कि वो जिसे अपना अध्यक्ष चुन सकते हैं। जो भी व्यक्ति समाज के लिए काम करने का इच्छुक है उसका हमेशा स्वागत है। पद समाज के लिए होता है, पद किसी की जागीर नहीं है।
सुनील कुमार कुशवाहा, अध्यक्ष सैपऊ, आप सभी को राम राम। मैंने दो दिन पहले एक पोस्ट लगाई थी अध्यक्ष पद की, मैंने स्वयं अपनी मर्जी से इस्तीफा देने की, तो मेरे युवा समाज के साथियों को आहत हुआ और उनको दुख भी हुआ। साथ में मैं उनसे सभी समाज बंधुओं और युवा साथियों से माफी चाहता हूं। ये अध्यक्ष पद मेरी जागीर नहीं है जिसको मैं ही बना रहा हूं, ये समाज की जागीर है। मेरी समाज जिस किसी को भी कुशवाहा समाज का अध्यक्ष बनाना चाहती है तो वो बना सकते हैं। ये पद आपके लिए 24 घंटे खाली है। रही बात, कोई युवा साथी जिस तरीके से मैंने तीन साल इस समाज में रहकर गरीबों के साथ कंधे से कंधे मिलाकर चला, समाज में जितने दंगे धर्म की बात हुई उनमें मैंने सभी के साथ कंधे से कंधे मिलाकर चला। मैं इसलिए समाज बंधुओं से कहना चाहता हूं, जो कोई युवा साथी आगे आना चाहता है और वो लायक हो, उसको अध्यक्ष पद, अध्यक्ष बना सकती है समाज। मैं यही चाहता हूं अपनी समाज से। राम राम सा।
जिले में सर्वाधिक परीक्षा परिणाम देने वाले सरोज देवी महाविद्यालय जगनेर रोड जारगा बसेड़ी में प्रवेश प्रारंभ। यहाँ स्नातक कला वर्ग में हिंदी साहित्य, संस्कृत साहित्य, अंग्रेजी साहित्य, इतिहास, भूगोल, राजनीति विज्ञान, अर्थशास्त्र एवं विज्ञान वर्ग में गणित, विज्ञान, रसायन विज्ञान, जंतु विज्ञान, वनस्पति विज्ञान आदि विषय उपलब्ध हैं। हमारे यहाँ राजस्थान सरकार की विभिन्न छात्रवृत्ति योजनाओं का लाभ एवं आने जाने के लिए वाहन सुविधा उपलब्ध है। महाविद्यालय में अध्ययन के लिए वातानुकूलित कमरों की व्यवस्था एवं खेल के लिए विशाल खेल मैदान एवं पीने के लिए आरओ वाटर की सुविधा उपलब्ध है। यहाँ अनुभवी अध्यापकों के द्वारा स्नातक कक्षाओं के साथ साथ प्रतियोगी परीक्षाओं की भी तैयारी कराई जाती है। जानकारी के लिए व्यवस्थापक राहुल शर्मा से संपर्क करें। प्रवेश फॉर्म प्राप्त करने एवं जमा कराने का स्थान जगनेर रोड, जारगा, बसेड़ी, धौलपुर। हमारे यहाँ DElEd, GNM, BSc nursing, BEd, DPEd, BPEd एवं आईटीआई के कोर्स भी कराए जाते हैं। निदेशक बॉबी शर्मा, मोबाइल नंबर नौ नौ दो नौ सात एक एक आठ नौ दो। व्यवस्थापक राहुल शर्मा, मोबाइल नंबर नौ नौ पाँच शून्य तीन तीन एक दो सात दो। श्रीमद् भागवत कथा के समापन पर भंडारे का आयोजन। मिश्रा गली पुराना शहर धौलपुर में चल रही सात दिवसीय श्रीमद् भागवत कथा ज्ञान यज्ञ सप्ताह कथावाचक आचार्य पंडित योगेश शास्त्री जी महाराज के सानिध्य में श्रीमद् भागवत कथा का आज कथा के समापन पर भंडारे का आयोजन किया गया, जिसमें सबसे बड़ा सहयोग कथा परीक्षित श्री रघुनाथ जी महाराज एवं व्यवस्थापक संतोष मिश्रा, पिंटू मिश्रा, मुकुंद मिश्रा, सतीश मिश्रा आदि लोगों का रहा। भागवत कथा भंडारे में खीर, पुआ, पूड़ी, सब्जी, रायता आदि का प्रसाद बनवाया गया, जो कथा श्रोता भक्तों एवं धौलपुर शहर वासियों ने प्रसाद के रूप में ग्रहण किया। कथा प्रेमी एवं भक्तों ने बताया कि भागवत का प्रसाद छप्पन भोग के बराबर लग रहा है। धौलपुर जिले में समय समय पर भागवत कथा एवं भंडारे होते रहने चाहिए। इस उपरांत कथावाचक आचार्य पंडित योगेश शास्त्री जी महाराज ने ChambalPrabha के संवाददाता सुखदेव काकोलिया का पुष्पमाला पहनाकर सम्मान किया। इस मौके पर नारायण लाल शर्मा, विजय मिश्रा, बबलू पाराशर, सुलेखा मिश्रा, पिंटू मिश्रा, हिमानी उपाध्याय, जयंत कांकोलिया, ऋतिक उपाध्याय, गौरी बंटी आमोद सहित सैकड़ों लोग मौजूद रहे। धौलपुर से सुखदेव काकोलिया की रिपोर्ट।
भागवत कथा के समापन पर किया गया विशाल भंडारे का आयोजन। श्री सिद्ध बाबा मंदिर बागथर पर चल रही श्रीमद् भागवत कथा के समापन पर विशाल भंडारे का आयोजन किया गया, जिसमें हजारों श्रद्धालुओं ने प्रसादी ग्रहण की। श्री श्री 1008 श्री स्वरूपानंद महाराज की आत्म शांति हेतु उनके परम सेवक परीक्षित मानसिंह द्वारा सिद्ध बाबा मंदिर महंत रामेशानंद महाराज एवं मां चामुंडा माता मंदिर महंत ज्ञानदास महाराज के सानिध्य में कथा व्यास कुलदीप कृष्ण शास्त्री महाराज के मुखारविंद से श्रीमद् भागवत महापुराण के सस्वर वाचन किया गया। समस्त ग्राम वासियों के सहयोग से सात दिन तक चली भागवत कथा के समापन पर हवन एवं यज्ञ का आयोजन किया गया, जिसके बाद भंडारे में प्रसादी वितरित की गई। श्रीमद् भागवत कथा को सबसे पहले ब्रह्मा जी ने अपने मनस पुत्र नारद जी को सुनाया था और नारद जी ने इसे वेदव्यास जी को सुनाया था और वेदव्यास जी ने इसे अपने शिष्य परीक्षित महाराज को सुनाया था। बसेड़ी से अवधेश शर्मा की रिपोर्ट। सेपो में हर्षोल्लास के साथ निकाला गया मिलाद उन नबी का जुलूस। मुस्लिम समाज के द्वारा मिलाद उन नबी का जुलूस निकाला गया। बड़े धूमधाम से पूरे कस्बे में घुमाया गया और मुस्लिम समाज के साथ साथ सभी समाजों के लोगों ने सांप्रदायिक सौहार्द का परिचय दिया। वहीं पुलिस के जवान जुलूस के साथ साथ चलते दिखाई दिए। सेपऊ से अजीत परिहार की रिपोर्ट।
आज हम तमामी सैफू के ज़िंदा दिल मुसलमानों ने अपने आका व मौला अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आमद की खुशी में जुलूस मोहम्मदी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इनेकाद किया और उनकी आमद की खुशी में हम खुलूस व मोहब्बत के साथ उनकी याद में बड़ी खुशी के साथ ये जुलूस निकाल रहे हैं और माशाअल्लाह सभी लोग यहाँ पर जमा हुए हैं और नबी की आमद के मौके पर हम सब यहाँ पर हाजिर हुए और नबी की आमद में हम ये तमाम लोग जुलूस निकाल रहे हैं।
राज्य स्तर पर शिक्षक संघ राधाकृष्णन एवं शिक्षिका सेना ने जयपुर में धौलपुर के सात शिक्षकों को किया सम्मानित। धौलपुर राजस्थान शिक्षक संघ राधाकृष्णन के प्रदेश अध्यक्ष विजय सोनी एवं शिक्षिका सेना की प्रदेश संयोजिका सुनीता भाटी ने अरावली मार्ग स्थित सामुदायिक केंद्र जयपुर में धौलपुर के उत्कृष्ट कार्य करने वाले शिक्षकों को राज्य स्तर पर सम्मानित किया गया है। शिक्षक संघ राधाकृष्णन के जिला अध्यक्ष ओम प्रकाश लोधा ने बताया कि 5 सितंबर को शिक्षक दिवस पर आयोजित किए जाने वाले कार्यक्रम राजस्थान शिक्षक संघ राधाकृष्णन द्वारा जयपुर में 16 सितंबर को आयोजित किया गया। यह सम्मान समारोह कार्यक्रम अरावली मार्ग स्थित सामुदायिक केंद्र जयपुर में धौलपुर जिले से उत्कृष्ट कार्य करने वाले एवं विद्यालय में भामाशाह करने वाले और शत प्रतिशत परीक्षा परिणाम देने वाले सात शिक्षकों को प्रशस्ति पत्र, मोमेंटो और दुपट्टा माला पहना करके सम्मानित किया गया, जिसमें महात्मा गांधी राजकीय विद्यालय विरौंधा में कार्यरत अहमद नवी व्याख्याता, हरिफूल व्याख्याता, ओम प्रकाश लोधा व्याख्याता, सुरेश चंद मौर्य अध्यापक को सम्मानित किया गया। इसी तरह राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय डोंगरपुर में कार्यरत कोमल सिंह भास्कर अध्यापक, राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय महाराजपुरा के सुरेंद्र सिंह सिकरवार अध्यापक एवं राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय बकायन का पुरा में कार्यरत मुकेश चंद भगेला अध्यापक को सम्मानित किया गया। इस अवसर पर संगठन के समस्त पदाधिकारियों ने हर्ष व्यक्त किया। हाउसिंग बोर्ड के गणपति जी का विसर्जन dholpur. Housing board colony sector number तीन में बैठे गणपति जी का विसर्जन बड़े ही धूमधाम के साथ किया गया। वह गणपति बप्पा मोरिया अगले वर्ष तुम जल्दी आओ के जयकारे के साथ गुलाल लगाकर सभी लोगों ने गणपति जी का विसर्जन किया। धौलपुर जिले में हुई लगातार बारिश से अब धौलपुर शहर का पानी निकलकर गांव तक पहुंच रहा है। ग्रामीणों ने बताया यह पानी जाटौली, मलिकपुर, नसीरपुर, मनीराम का पुरा, लालपुर तक पहुंच चुका है और आगे निकल रहा है, जिससे लोगों को फसल में भारी नुकसान हो रहा है। कल से पुनः खुलेंगे विद्यार्थियों के लिए स्कूल। धौलपुर मौसम की स्थिति सामान्य होने पर विद्यार्थियों की शिक्षण व्यवस्था को दृष्टिगत रखते हुए जिला शिक्षा अधिकारी ने जिले के समस्त राजकीय एवं गैर राजकीय विद्यालय 17 सितंबर से शिक्षा विभागीय पंचांग अनुसार पूर्वतः खुलने के आदेश जारी किए हैं। जिले में भारी बारिश को देखते हुए 11 सितंबर को जिले के समस्त राजकीय एवं गैर राजकीय विद्यालयों में कक्षा एक से बारहवीं तक के सभी छात्र छात्राओं का अवकाश घोषित किया गया था। अखिल भारतीय गालव पूर्व त्यागी ब्राह्मण महासभा की विशेष बैठक धौलपुर स्थित राष्ट्रीय मुख्यालय त्यागी छात्रावास में सफलतापूर्वक आयोजित की गई। इस महत्वपूर्ण बैठक में महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष लक्ष्मी नारायण त्यागी मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित रहे, जबकि बैठक की अध्यक्षता महासभा के वरिष्ठ उपाध्यक्ष बहादुर सिंह त्यागी ने की। बैठक में विशिष्ट अतिथि के रूप में पूर्व महिला अध्यक्ष श्रीमती उर्मिला त्यागी भी शामिल रहीं। बैठक का शुभारंभ महर्षि गालव जी की प्रतिमा के समक्ष दीप प्रज्वलन, माल्यार्पण, महर्षि गालव स्तुति गान और समाज के ध्वजगान के साथ किया गया। जिला महामंत्री विजय त्यागी ने बताया कि बैठक में महासभा के आगामी अधिवेशन और समाज के संविधान में आवश्यक संशोधनों पर गहन विचार विमर्श हुआ।
महासभा के छियालीसवें राष्ट्रीय अधिवेशन को लेकर हुई चर्चा में पहले आगरा क्षेत्र में प्रस्तावित अधिवेशनों को निरस्त कर सर्वसम्मति से निर्णय लिया गया कि मध्य प्रदेश के जौरा क्षेत्र स्थित त्यागी धर्मशाला में महासभा का छियालीसवां राष्ट्रीय अधिवेशन आयोजित किया जाएगा। अधिवेशन में उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, दिल्ली, नोएडा, मेरठ, गाजियाबाद, बिहार, मुजफ्फरनगर सहित देश भर से त्यागी ब्राह्मण समाज के लोग सम्मिलित होंगे। धौलपुर बैठक में आगरा, ग्वालियर, जौरा, मुरैना, सीहोर, चित्तौड़, असवार, धौलपुर सहित अन्य क्षेत्रों से आए बंधुओं ने समाज की एकता बनाए रखने के लिए महासभा के निर्णय को सहर्ष स्वीकार किया और छियालीसवें अधिवेशन को सफल बनाने के लिए पूर्ण सहयोग करने का संकल्प लिया। महासभा के छियालीसवें राष्ट्रीय अधिवेशन को लेकर समाज के सभी बंधुओं से अपील की है कि वे इस ऐतिहासिक आयोजन में सम्मिलित होकर समाज की एकता, प्रगति और विकास की दिशा में सहयोग दें। महासभा की बैठक में प्रमुख रूप से महासभा के पदाधिकारी, प्रदेश और क्षेत्रीय इकाइयों के पदाधिकारी एवं समाज के वरिष्ठ जनों ने भाग लिया। समता सैनिक दल की मीटिंग आज गांव कुम्हेरी, जिला धौलपुर में संगठन के कर्मठ कार्यकर्ता पुरुषोत्तम के नेतृत्व में आयोजित की गई, जिसके मुख्य अतिथि संगठन के राष्ट्रीय सचिव वी के कंचन बौद्ध रहे तथा मीटिंग की अध्यक्षता रामलाल बाबा ने की। सबसे पहले सामूहिक त्रिशरण पंचशील किया। बीके कंचन बौद्ध ने बताया कि समता सैनिक दल बाबा साहेब अंबेडकर के द्वारा बनाया हुआ संगठन है। यह संगठन जाति विहीन, वर्ण विहीन सामाजिक संगठन है। 23 और 24 सितंबर को दिल्ली में समता सैनिक दल का राष्ट्रीय अधिवेशन जन्मोत्सव के रूप में मनाया जाएगा, जिसमें लाखों की संख्या में लोग उपस्थित रहेंगे तथा माल अपना प्रयोग समाज में पनप रही कुरीतियां, जुआ, सट्टा, शराब तथा मृत्यु भोज को जड़ से खत्म करना होगा, तभी समाज का विकास हो पाएगा आदि पर विचार व्यक्त किया। इस मौके पर श्याम सिंह, गंगा सिंह, किशन लाल, विशंबर दयाल, रामअवतार, उतार सिंह, मीन सिंह, हरिओम, प्रदीप कुमार, अश्विनी कुमार, नेत्रपाल, दीपू कुमार, राम भरत, प्रशांत, हेमराज, संदीप, राजकुमार, विजय कुमार, दीपचंद, गौरव कुमार, अमन कुमार, इंद्रावती, महादेवी, सुनीता, ऋतु कुमारी, वर्षा कुमारी आदि उपस्थित रहे।
सुरक्षा के साथ साथ सेवा की भी दिख रही झलक। सरमथुरा कस्बे में चल रहे श्री महाकालेश्वर मेले में पुलिस का मानवीय चेहरा देखने को मिल रहा है, जिसमें सरमथुरा पुलिस के द्वारा मेले में आने वाले श्रद्धालुओं की सुरक्षा के साथ साथ सेवा करने की भी झलक दिखाई दे रही है। साथ ही आपको बता दें कि आज सोमवार को मेले में आने वाले श्रद्धालुओं के लिए पुलिस प्रशासन के द्वारा भंडारे का आयोजन किया गया, जिसमें हजारों लोगों ने भंडारे में प्रसादी ग्रहण की। साथ ही खुद सरमथुरा सीओ नरेंद्र कुमार मीणा एवं थाना प्रभारी गौरव कुमार के द्वारा भी मेले में ड्यूटी के साथ साथ भंडारे में भी अपनी सेवा प्रदान की। साथ ही पुलिस के इस कार्य की लोगों के द्वारा जमकर सराहना की जा रही है।
इस दौरान नरसी राम, हरेंद्र हेमराज, अशोक लाखन सिंह, जसवंत सिंह, कन्हैयालाल, कपिल कुमार, अवधेश कुमार सहित बड़ी संख्या में पुलिसकर्मी मौजूद रहे। सरमथुरा से जिला संवाददाता विष्णु कुमार सोनी की रिपोर्ट।
हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।